आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ Speaking Tips 4 Speaking Tips 4 मैंने आपको आपको पता है कि एक्जामपन में क्वेस्चन में मुझे प्लीस के बारे में पूछा था तो अगर आप प्लीस के बारे में हो कि कोई परसन के बारे में हो कि कोई चीज के बारे में हो तो हम इस रिलेटेड बात कर सकते हैं So describe about me मैं वही बोलूँगी कैसा है परसन का या कोई जगे का कैरेक्टरिस्टिक बोलूँगी कि किसी जगे की क्या खूबी है वो क्या है वो कौन सी जगे पर सिच्वेटेड है वहाँ पर फेमस क्या है तो वो सारी चीज़ें मैं इसमें इन्वाइब करूँगी ठीक है? So describe about एक question था कि describe about a city or a town you know well तो मैं आंसर में इस तरही से जवाब दूँगी कि पहले कि मैं opening sentence बोलूँगी फिर बोलूँगी main sentence फिर मैं बोलूँगी why and how much base sentence फिर मैं बोलूँगी describe about so iska example रहेगा कि as per my knowledge my city Ahmedabad is the largest city in the state of Gujarat it is located on the bank of Sabamati river famous tourist places to visit in Ahmedabad city are like Sabamati Ashram, Lal Darwajal, Adala Stepville, Kakaria Lake, Sabamati, Riverfront and many more it is also known for the delicious foods and mouth-watering snacks तो यहां तक कर जो मैंने पुरा sentence means पुरा paragraph भोला उसको कैते describe about ठीक है so इसी की तरह से आपको प्रेक्टिस करनी रहेगी describe about के लिए और next video मैं आपको speaking tips 5 दे कराऊंगी तक के कल और तब तक के लिए यह साही प्रेक्टिस कीजेगा और अगर कुछ भी confusion हो तो comments में मुझे guide कीजे मैं आपको sure उस comments की solution दोगी तब तक के लिए thank you, bye